नमस्कार जैसी आराम राध है राध है दोस्तों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर रासी वालों का 25 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस बेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस बेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग, भाग्य शाली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके शामने में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं हो मित्रों अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं, तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है तो आप लिंक पर क्लिक करें और इस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें तो अब हम आगे बढ़ते हैं शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके बैबाहिक जीबन के बारे में मित्रों दामपत्य जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जयाद बहतर और शानदार है आज के दिन हो सकता है तो आपका जीबन साथ ही आपको कोई सर्प्राइज देगा और उस सर्प आपके बैबाहिक जीबन में आपको कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई शमस्या नहीं होगा वैसे अगर आपके श्वास्त की बात करें तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाइने से बहुत जयादा नीचे है आप में से जो भी लोग नसा पान करते हों सराब क शेबन करते हों धुम्रपान करते हों तो आज के दिन आप ये सब बिलकुल भी न करें क्यूंकि अगर आप नसापान करते हों तो आज के दिन आपका श्वास्त आपका शाथ नहीं देगा और इस वजह से आने वाले शमय में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके कामकाज की बात करें तो कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जियादा बेहतर और सांदार है आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के दृष्टी कौन से आपका शमय आपका शाथ देगा और नए काम में आपको शफलता भी अवश्य मिलेगा वैसे अगर आपके प्रेम शम्बंध की और देखा जाए तो प्रेम शम्बंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो मुलाकात करने के बाद आपका प्रेम शम् कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से भी आपका शमय अच्छा भी इतने वाला है आज के दिन आपके जीबन में पैसों की कहीं कोई समस्या नहीं होगी आज के दिन आपके लिए भग्यसाली अंक है वन यनी की एक आज के दिन आपके लिए भग्यसाली रंग है क्रीम और सफेद इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदार होगा तो उपाई बहुत ही जयादा सामान और आशान है आज के दिन एक मंत्र है उस मंत्र का जप आप कम से कम इग्यारह बार करें आपका शमय सांदार हो जाएगा वो मंत्र है ओम गंगन पते नमह इस मंत्र का जप अगर आप कम से कम इग्यारह बार करते हो तो आपका शमय सांदार हो जाएगा और आपके जीबन में जो पड़ेशानी है जो समस्या है उस समस्या का अंत हो जाएगा तो इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वेडियो को आप हर जगा सेयर कर दें धन्यवाद